तो हे गाइस, Motorola की तरफ से एक budget का 5G फोन आने वाला है, Motorola G7 इस काफी ज़्यादा हमेशा तारीफ में रहती है, मनलब G7 जो बहुत अच्छे फोन निकालते हैं, तो Motorola की तरफ से, Motorola G34 के बाद अब Moto G35 5G स्मार्टफोन लाँच होने वाला है, और आपको मैं बता दू, इसका जो confirm 100%, confirm price, specification, कब लाँच होगा हर चीज मेरे को पता है, आपको हर चीज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, बस आपको वीडियो पूरा देखना है, तो यह बहुत बड़ी बात है यार, और यहाँ पे इसका जो price मैं clear कर देता हूँ, इस phone का जो price होगा, वो मातर 10,000 रुपे के राउंड होगा, तो 10,000 रुपे के एक budget phone में आपको 120Hz का higher refresh rate, 15 5G के band मिलेगे, full 5G phone होने वाला है, और यह जो phone है आपको देखने को मिलेगा, 50MP का male camera और साथ में 8MP का wide angle camera, यह बहुत जादा seriously बहुत amazing phone होने वाला है, front camera आपको यहाँ पे 16MP का selfie camera with middle punch hole देखने को मिलेगा, यह भी बहुत अच्छी चीज है, और हाँ यहाँ पे यह जो phone है न, Unisoc T760 processor के साथ आता है, entry level का 5G chipset होगा, लेकिन एक 5G phone जो है, अच्छा का ता performance दे देता है, किसी भी एक 15,000 रुपे तक के 4G phone से, तो अब इस phone मे इस आपको साथ में देखने को मिलेगा, 5000 mAh का battery और 20W charger in the box, तो मतलब हर चीज इस phone में भर भर के दिया गया है, इतना ही नहीं, इस phone में आपको leather bag design मिलेगा, साथ में matte finish का भी option है, black color में, of course यह जो phone है, plastic के साथ आने वाले, plastic design, plastic build quality, लेकिन premium आपको design देखने को मिलेगा, औ phone को अच्छा बनाया गया है, stock android phone को कोई भी bloat वर यासा, कुछ भी नहीं होने वाला है phone में, अब इस phone कब launch होने वाला, यह जो phone ended market में 10 December को launch होने वाला है, और launch से पहले मैंने आपको 100% confirm specification बता दिया है, यह जो phone है का, इस Moto G35 5G, आपको IP52 water resistance के साथ देखने को मिलेगा, हल भी बहुत ज़्यदा अच्छी चीज मेरे को लगी, यह phone है, आपको 6GB RAM और 108GB interim memory के साथ option देखने को मिलेगा, साथ में 464 का भी option आपको देखने को मिलेगा, और हाँ, LPDDR4X RAM देखने को मिलेगा, और UFS 2.2 storage आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, बेसिक सा है हर चीज, मतलब एक 5G phone, अच्छा का था 5G phone, जो की एक 15,000 रुपे की phone में हमको specs मिलते थे, वैसे specification मिल रहे है, एक 10-11,000 रुपे की phone में, और साथ में जो processor है, वो थोड़ा सा entry-level का है, नया chipset है, definitely Unisoc की तरफ से आता है, तो अगर Mediatek या फिर Snapdragon, Qualcomm की तरफ से आने वाले, यासे कुछ chipset अगर ये लोग यूज करते हैं, तो शोने पर सुहागा होता, लेकिन अगर मानलो क्योंकि G45 5G smartphone launch हुआ था, जो की 10,000 रुपे में provide हो रहा था, starting में 11,000 something में, तो बहुत ज़्यादा boom बचा था उसने, तो अभी जो है Redmi की तरफ से Redmi A4 5G smartphone 8,000 में launch हुआ है, तो इसका processor मेरे को है Unisoft की तरफ से लग रहा है, तो ये कम बजट का processor होता है, इसमें कम खर्च होता है, मतलब नया processor company है, जो भी है, तो इसकी वज़े से हो सकते है, इस phone का price और कम हो, लाइक अगर by the way, फून 9,000 रुपे something में launch हो गया, भाई साभ या आट पांस सो में launch हो गया, तगड़ा म नहीं बात रहेगी, एक 10,000 में आजाए, एक 8,000 और कम कर दो, मज़ा आजाएगा, इस phone एक 85 ग्राम को होने वाला है, तो हर चीट मैंने बता दिया, इस phone के बारे में कुछ भी नहीं छूट रहा है, तो पूरा specification आपने पता कर लिया, 10 December का आपके बाद टाइम है, अगर नहीं लेना चाहते हो, तो अब कभी फोल्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, एंड थैंक्स पर वाचिंग गाइस